अस्सलाम वालेकुम, welcome to azzan arts. तो यार इससे पहले एक वीडियो में मैंने कैपिटल alphabets लिख के दिखाए थे, उनके स्टाइल्स बताए थे कि आप किस तरह से cut marker का यूज़ करके alphabets लिख सकते हैं। तो उस पर काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे लोगों के कि और स्टाइल्स भी सिखाएं, तो इसलिए अब मैं आपको एक एक अल्फ़ाबेट के डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स लिख कर दिखाऊंगा। तो जो आपको ईजी लगे और अच्छा लगे आप वो स्टाइल बना सकते हैं। और अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी जिसमें मैंने alphabets लिख कर बताए थे तो टॉप राइट कॉर्नर पर आपको बटन दिख रहा होगा, तो वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं alphabet A के डिफरेंट स्टाइल्स आपको लिख के दिखाने जा रहा हूँ और ऑलमोस्ट सारे ही काफ़ी अच्छे और सिंपल स्टाइल्स हैं, तो जो आपको अच्छा लगे आप उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला ए जो है, मैं पर्सनली ये वाला ए यूज़ करता हूँ। कोई भी वर्ड लिखते वक्त मैं ऐसे ही ए बनाता हूँ, मोटी लाइन से ऐसे, ठीक है, और ये पतली लाइन आई और यहाँ से ऐसे, ठीक है, और यहाँ पर थोड़ा सा इसको स्टाइलिश करने के लिए ऐसे, ठीक है। काफ़ी इजी है और काफ़ी अच्छा लगता है ये, और काफ़ी सारे लोगों से इस तरह गोल करके ये नहीं बन पाता, तो इसलिए एक और ए का स्टाइल है, उसमें ये स्ट्रेट लाइन सीधी मोटी, ठीक है, और जो पतली लाइन है वो भी इसी तरह आएगी। थोड़ा सा इसको और घुमा देते हैं और यहाँ से ये बिल्कुल स्ट्रेट, ठीक है, और थोड़ा सा इसको स्टाइल करने के लिए ऐसे और ये ऊपर से ऐसे, ठीक है। तो ये ए भी काफ़ी इजी और बहुत ही खूबसूरत ए है। इसके बाद जो ए है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त ए है। इसमें ये वाली मोटी लाइन को थोड़ा सा नीचे से हम घुमाएंगे, ठीक है, और पतली लाइन को भी दूसरी तरफ ऐसे। और इसमें जो डंडी बनानी है वो थोड़ी सी ऊपर बनानी है, मिडल में नहीं बनानी, बिल्कुल थोड़ी सी ऊपर, और ये ऐसे, ठीक है। तो ये एक और ए का स्टाइल आ गया। अच्छा, इसके बाद जो ए है वो फर्स्ट वाले की तरह ही है, बट उसमें क्या डिफरेंस है ये देख लेते हैं। ये सिंपल, ठीक है, बिल्कुल बाकी दो की तरह, और ये भी बिल्कुल सेम पहले दूसरे की तरह। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ला के यहीं रोक देंगे, क्योंकि जो फर्स्ट वाला ए है वो काफ़ी सारे लोगों से नहीं बन पाता, बिल्कुल घुमाया नहीं जाता, तो ये यहाँ ला के भी रोक सकते हैं। अच्छा, इसके बाद वाला ए बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है, इसमें सेम रखेंगे जो हम बाकी सारे ए में कर रहे हैं, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है बस बस इसमें बीच में से इस तरह से ये कर देंगे, ठीक है। तो इससे आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ए तकरीबन सेम ही है, बट थोड़े थोड़े डिफरेंस से काफ़ी ज़्यादा जो है ए चेंज लग रहे हैं और सारी तकरीबन अच्छे लग रहे हैं, तो जो आपको इजी लग रहा हो आप वो बना सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट ए तकरीबन पहले वाले की तरह ही है, थोड़ा सा स्टाइल इसके अंदर चेंज है। इसमें जो पतली लाइन है वो बिल्कुल मोटी लाइन के साथ मिलाई नहीं है मैंने, और ये जो गोल किया है ये भी पहले वाले के मुकाबले में थोड़ा सा बड़ा है। और अगर आप इन स्टाइल्स में से भी कोई स्टाइल नहीं बना पा रहे हैं तो एक और सिंपल सा ए है जो काफ़ी सिंपल और काफ़ी इजी और काफ़ी अच्छा है। इस तरह से बिल्कुल इजी सा और सिंपल ऐसे, आप चाहें तो इसके ऊपर हल्का सा वो स्टाइल कर सकते हैं जो मैंने ऊपर के चार में किया है इस तरह, लेकिन नीड नहीं है I think. अच्छा, इससे नेक्स्ट जो ए का स्टाइल है वो एक टाइम पे बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चला था काफ़ी टाइम पहले और काफ़ी स्टाइलिश था। तो ये देखें, ये था वो ए का स्टाइल और ये काफ़ी ज़्यादा चला था उस टाइम पे। बस दो स्टाइल मैं आपको दिखा देता हूँ। एक तो ये कि जो लोग बिल्कुल सिंपल बनाना चाहते हैं, मतलब कोई स्टाइल ज़्यादा नहीं करना चाहते, वो सिंपल इस तरह से ए बना सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो लास्ट ए मैं बनाने जा रहा हूँ वो ज़्यादातर वो लोग बना सकते हैं जो हेडिंग्स पतली बनाते हैं, मतलब ज़्यादा खुला खुला नहीं लिखते और पतला पतला लिखते हैं, तो वो इस तरह से ऐसे और इसको ऐसे, तो इस तरह से वो ए बना सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हमारे ए के सारे स्टाइल्स ख़त्म हो गए, ठीक है। तो जैसा कि आपने देखा सारे ही ए काफ़ी स्टाइलिश और इजी हैं। जो आपको सबसे ज़्यादा इजी लगे और सबसे अच्छा लगे आप वो बना सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बी के डिफरेंट स्टाइल्स लिखना सिखाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। Hope you like the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।